लोकसभा चुनाव से पहले मुख्यमंत्री Ashok Gaholt ने मास्टर स्ट्रोक खेला, जिसमें सभी तेरह निर्दलीय विधायक अब congress का साथ देंगे। ये सभी निर्दलीय विधायक छब्बीस मार्च को राहुल गांधी से मिलेंगे और congress के समर्थन का पत्र देने की तैयारी कर रहे हैं। वहीं लोकसभा चुनाव के मद्देनजर congress इसे बड़ी सफलता मान रही है। आपको बता दें कि congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी का छब्बीस मार्च को प्रदेश में एक दिवसीय दौरा प्रस्तावित है और इस दौरान राहुल गंगानगर और बूंदी में चुनावी सभाओं को संबोधित करते नजर आएंगे, जबकि Jaipur में रामलीला मैदान में शक्ति कार्यकर्ताओं से सीधा संवाद करेंगे। वहीं प्राप्त जानकारी के अनुसार ये सभी विधायक विधानसभा चुनाव के बाद से ही मुख्यमंत्री गहलोत के संपर्क में थे। गौरतलब है कि तेरह विधायकों के समर्थन में आने के बाद गहलोत सरकार और भी अधिक मजबूत हो जाएगी। वहीं भाजपा पृष्ठभूमि वाले निर्दलीय विधायक सुरेश टांक, ओम प्रकाश हुडला और कांतिलाल मीणा भी congress को समर्थन कर सकते हैं, जबकि अन्य विधायकों की प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे से मुलाकात हो चुकी है। और इसी खबर पर विस्तार से जानकारी देने के लिए एवन संवाददाता प्रीत किरण हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है। प्रीत, ठीक लोकसभा चुनाव से पहले तेरह निर्दलीय congress का साथ दे रही है, इससे congress लोकसभा चुनाव में और भी अधिक मजबूत होगी।
जी बिल्कुल ज्योति, लोकसभा चुनाव में उम्मीदवारों के ऐलान से पहले, नाम के ऐलान से पहले ही राहुल गांधी ने छब्बीस मार्च को प्रदेश में आके तीन रैलियां करने की योजना बनाई है। ठीक इसी दिन जिस तरीके से congress पार्टी अपने आप को मजबूत साबित करना चाहती है भाजपा के सामने, इस दिन तेरह जो विधायक हैं प्रदेश में, वो अब ये कहा जाए कि बाहर से समर्थन देंगे। एक समर्थन पत्र लिखे जाने की बात की जा रही है। ये समर्थन पत्र राहुल गांधी से मुलाकात करके उनको दिया जाएगा और राहुल गांधी की रैलियों में इन विधायकों को मंच पे बुलाया जाएगा, जिससे ये मैसेज जा सके प्रदेश में कि जो निर्दलीय विधायक हैं ये अब भाजपा नहीं congress और सिर्फ congress के समर्थन में है। ये भी बात चल रही है ज्योति कि ये जो निर्दलीय विधायक हैं ये एक एसोसिएशन बना सकते हैं और वो एसोसिएशन के तेरह के तेरह जो सदस्य हैं वो राहुल गांधी को एक समर्थन पत्र लिखें, क्योंकि दल बदल कानून के तहत ये congress पार्टी को ज्वाइन नहीं कर सकते हैं, इसलिए इस तरीके का एसोसिएशन बनाने की बात की जा रही है ज्योति जी।
प्रीत, छब्बीस मार्च को क्या राहुल गांधी का प्रस्तावित दौरा भी है?
जी बिल्कुल, छब्बीस मार्च को राहुल गांधी का प्रस्तावित दौरा है। पहले श्री गंगानगर में और उसके बाद आ, Kota बूंदी संभाग में जाकर के राहुल जनसभा करेंगे। इसके बाद Jaipur में एक रोड शो करते हुए रामलीला मैदान में एक रैली करने की योजना बनाई जा रही है, जहां पर शक्ति आ, जो ऐप के माध्यम से जो कार्यकर्ता जुड़े हुए हैं पार्टी से, उनको इस सम्मेलन में बुलाया जाएगा। लगभग बावन हजार ऐसे कार्यकर्ता हैं जिनको इस सम्मेलन में बुलाए जाने की योजना बनाई जा रही है। और इसी समय राहुल गांधी जब मंच पे होंगे तो ये जो तेरह निर्दलीय विधायक है इनको बुलाया जाएगा और ये मैसेज देने की कोशिश की जाएगी कि पार्टी में किसी तरीके की जो है मनमुटाव नहीं है। साथ में निर्दलीय जो विधायक है वो भी congress के पक्ष में है, यानी कि गहलोत सरकार पूर्ण और पूर्ण बहुमत में है। किसी भी कानून को लाने के लिए, किसी भी नियम को बनाने के लिए, सरकार चलाने के लिए सरकार को आ, किसी भी अल्पमत में नहीं है, पूर्ण बहुमत में है। जी
लोकसभा चुनाव से ठीक पहले मुख्यमंत्री ने मास्टर स्ट्रोक खेला है तेरह निर्दलीय विधायक को congress में शामिल करके। प्रीत, क्या उम्मीद है कि लोकसभा चुनाव में क्या इन तेरह विधायकों को किसी को टिकट दिया जा सकता है?
देखिए, क्योंकि ये अभी फिलहाल congress में शामिल नहीं हो रहे हैं तेरह विधायक, बाहर से समर्थन कर रहे हैं, पार्टी को ज्वाइन नहीं कर सकते क्योंकि इनके ऊपर अगर दल बदल कानून लागू हो जाता है तो इनकी विधायकी भी जा सकती है।
जी
ऐसे में ये जो विधायक है केवल और केवल पार्टी को समर्थन दे सकते हैं, एक समर्थन पत्र लिख सकते हैं, सरकार बनाने में मदद कर सकते हैं, विधानसभा में अगर कोई बिल लाया जाता है तो उसमें जो है अपना वोट कर सकते हैं, लेकिन पार्टी की ओर से चुनाव नहीं लड़ सकते। केवल और केवल congress पार्टी का लोकसभा चुनाव में प्रत्याशियों के लिए प्रचार कर सकते हैं, उनके समर्थन में घर घर जाके वोट मांग सकते हैं।
जी
ज्योति जी।
जी प्रीत, तमाम जानकारी देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो आपको बता दूं कि लोकसभा चुनाव से ठीक पहले मुख्यमंत्री Ashok Gaholt ने एक मास्टर स्ट्रोक खेलते हुए तेरह निर्दलीय विधायक का समर्थन ले लिया है और छब्बीस मार्च को congress के अध्यक्ष राहुल गांधी का प्रस्तावित दौरा है और उसी दिन ये समर्थन पत्र।